नमस्कार दर्शकों, मैं आकांक्षा MNS NEWS LIVE से आप सभी का स्वागत करती हूँ। साकोली वन विभाग में वन अधिकारी तथा ठेकेदारों की मिलीभगत से सागवान के पेड़ों की अवैध तस्करी होने की खबर सामने आई है। हम अपने दर्शकों को ये बताना चाहते हैं कि साकोली वन विभाग आए दिन अवैध कामों को लेकर सुर्खियां बटोर रहे हैं। इसके पहले MNS NEWS द्वारा गड्ढे खुदाई का मामला सामने लाकर भ्रष्टाचार की पोल खोली है। इस कड़ी में इसी विभाग के सागवान तस्करी का मामला सामने आया है। साकोली वन विभाग के चारगांव के अल्प विधारक किसान भीमराव मोटघरे की खेत की अवैध रूप से 21 सागवान के पेड़ ठेकेदार द्वारा बिना अनुमति से काट कर ले गए। बताया गया है कि संबंधित ठेकेदार द्वारा अन्य पाँच से छह किसानों से 100 से भी ज्यादा सागवान के पेड़ काटकर ले जाने की बात सामने आई है। इस संबंध में किसान भीमराव मोटघरे ने वन परीक्षण अधिकारी साकोली के साथ पुलिस विभाग को भी शिकायत की, लेकिन पीड़ित किसान को अब तक न्याय नहीं मिला है। आरआईपी के तहत मोटघरे जी ने जानकारी मांगी तो वह जानकारी भी बराबर नहीं मिली। पीड़ित किसान न्याय की मांग कर रहा है, लेकिन वन विभाग केवल आर्थिक लालच में आकर कार्रवाई नहीं कर रहे। इस संबंध में साकोली के वन परीक्षण अधिकारी आरती उके से मिलकर बात की गई तो उन्होंने कैमरे के सामने बोलने से इनकार किया। आइए देखते हैं हमारे भंडारा ब्यूरो चीफ निशांत लांजेवार की खास खबर।
अभी हम साकोली वन विभाग के तहत आने वाले चारगांव के भीमराव जी मोटघरे के खेत में खड़े हैं, जिन्होंने उनके खेत के बत्तीस इकतीस सागवान के पेड़ और चोरी होने की शिकायत फॉरेस्ट विभाग को की है। और ख़ास बात यह है कि फॉरेस्ट विभाग को चोरी करने के मतलब चोरी की शिकायत करने के बाद में अभी तक फॉरेस्ट विभाग की तरफ से कोई भी कार्रवाई संबंधित ठेकेदार के ऊपर की नहीं गई है। ठेकेदार ने भी कबूल किया कि चोरी मैंने की है, पेड़ काट कर यहाँ से ले गए हैं, लेकिन फॉरेस्ट विभाग की तरफ से उस संबंधित ठेकेदार के ऊपर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं होने की वजह से भीमराव जी मोटघरे इनको न्याय नहीं मिल रहा। मैं अभी खेत में हूँ, यहाँ पर मैंने पूरा सर्वे किया, देखा है, पूरे जो पेड़ देख आप देख रहे हैं, ऐसे इस तरह बड़े बड़े पेड़ यहाँ से काट के ले गए। खास बात यह है कि मैं दर्शकों को ये बताना चाहता हूँ कि भीमराव जी मोटघरे के साथ साथ ये अगल बगल के जितने भी किसान हैं, सात आठ जो किसान हैं चार गाँव के, उनके की उनके खेतों में से भी बिना परमिशन से, बिना खसरा निकाले, बिना परमिशन से कम से कम सौ से भी ज़्यादा सागवान के पेड़ यहाँ से संबंधित ठेकेदार चोरी करके यहाँ से ले गया। लेकिन अधिकारियों के साथ साठगांठ होने के वजह से अभी तक उस संबंधित ठेकेदार के ऊपर कार्रवाई नहीं की गई है।
भीमराव जी मोटघरे ने वरिष्ठ अधिकारियों की तरफ शिकायत की है, लेकिन कोई शिकायत सुनने के लिए तैयार नहीं है। वन विभाग के लोग आकर उन्होंने यहाँ का मेजरमेंट लिया, वैल्यूएशन निकाले, लेकिन सिर्फ कागजात वो फाइल के अंदर ही दबी हुई है, कार्रवाई अभी तक के नहीं हो रही है। ऐसा क्या कारण है कि इतनी स्पष्ट रूप से चोरी होने का आ, मामला सामने आने के बाद में भी संबंधित ठेकेदार के ऊपर क्यों कार्रवाई नहीं हो रही है? मैं दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि भंडारा जिला ये जंगल व्याप्त जिला है और यह जंगल व्याप्त जिले में सागवान चोरी बड़े पैमाने पर यहाँ पर हो रही है। खास करके वन विभाग के अधिकारियों की साठगांठ के वजह से यहाँ के ठेकेदार चोरी के मामले में बड़े बड़े पैमाने पर चोरी कर रहे हैं, अवैध तरीके से आ, पेड़ को काट कर मार्केट में ले लेकर जाकर करोड़पति बनते जा रहे हैं। और ये केवल और केवल ठेकेदारी नहीं, इस इसके साथ में वन विभाग के फॉरेस्ट गार्ड से लेके वरिष्ठ अधिकारी भी शामिल है। सारा सारा आरोप है कि वन अधिकारियों के साठगांठ के सिवा यहाँ से ये सागौन की तस्करी नहीं हो सकती है। मोटघरे जी के केस में भी वन अधिकारियों की साठगांठ होने की वजह से यहाँ पर कार्रवाई के लिए लेट लतीफ़ी हो रही है, दिरंगाई हो रही है, कार्रवाई करने का कोई मंसूबा नहीं दिख रहा है। मैं Nishad Lanjewar, MNS news, Bhandara. आप अपना नाम बताइए और आपके खेत में जो पेड़ चोरी हुए हैं उसके बिना अनुमति के उसके बारे में क्या कहना है, आपने कहाँ कहाँ पर शिकायत की?
मेरा नाम है भीमराव लक्ष्मण मोटघरे, मुक्काम है चार गाँव, पोस्ट है परसोड़ी, तालुका है साकोली और जिला है भंडारा। मैं चारगांव का रहवासी हूँ। मेरे खेत के 28 पेड़ वामन डोंगरवार चंद्रुबाबा का रहने वाला है, इसने काट के और चोरी करके ले गया है और उस उसने कोई भी प्रकार का हमारा सम्मति पत्र नहीं लिया है और सम्मति पत्र न लेते हुए कोई भी सम्मति पत्र नहीं लिया है, कोई खसरा नहीं लिया है और उसने काट के चोर के ले गया है और माल को अफरा तफरा कर दिया है।
मतलब ये जो पेड़ आपने, उन्होंने जो 28 पेड़ जो सागौन के हैं तो ये काटे उन्होंने, लेकिन आपकी परमिशन नहीं ली।
नहीं, किसी की भी परमिशन नहीं लिए है। ये
ये कितने में सौदा हुआ था?
इसका कोई सौदा भी नहीं किया। मेरी भाभी है, वो विधवा है, वो कम से कम साठ पैंसठ साल की है, बूढ़ी है, उसको कुछ समझता भी नहीं है, पढ़ी लिखी भी नहीं है। उसको बीस हज़ार रुपये दूंगा करके आमिष दिखाया था, ऐसा सुनने को मिला है मेरे को, परंतु उसको पैसा भी नहीं दिया है। जब हमको पता चला कि ये हमारे पेड़ काट के चले गए हैं, मैं वैसे चारगांव में नहीं रहता हूँ, मैं बाहर गांव नवेगांव बांध करके है, हल्दी मुक्काम मेरा नवेगांव बांध का है, तो वहाँ रहता हूँ। तो वहाँ से फिर जब मैं नवे चारगांव आया तब मुझे पता चला कि हमारे खेत के पेड़ काट के चले गए हैं। तो हमने देखे फिर और उसके बारे में मैंने गांव में चौकसी किया कि ये पेड़ किसने काट के ले गया। तो मेरे गांव का उप सरपंच है, माजी उप सरपंच, उसके पास चले गया, उसका नाम है श्रीराम बाबू लंजे करके।
तो उसको मैंने पूछा कि भाई जो हमारे खेत के पेड़ काट के ले गया है उसका नाम क्या है, कौन है? तो उसने मेरे को बतलाया कि जो वामन डोंगरवार करके है, सेंदुरवापा का रहने वाला है, उसने तुम्हारे खेत के पेड़ काट के ले गया है। तो फिर मैंने उससे मोबाइल नंबर मांगा। मोबाइल नंबर मांगने के बाद मैंने उसको मोबाइल नंबर से कॉल किया। उसने फिर कॉल उसने ले लिया और फिर बोला कि हाँ जी, बोले मैं वो खेत के पेड़ काट के ले गया हूँ। तो
इसकी शिकायत आपने फॉरेस्ट विभाग को की थी?
हाँ, इसकी शिकायत मैंने फॉरेस्ट विभाग को पाँच तीन को उन्नीस को की है। उस वक्त वहाँ पे फॉरेस्ट निरीक्षक मैडम करके थी, उन्होंने वो कंप्लेंट को ली और तुरंत वो वामन डोंगरवार है उसको कॉल लगाया। उस हाँ, रेंजर ने कॉल लगाया और उसको पूछा कि तुमने गीता मोटघरे के आके पेड़ खेत के काट के ले गए क्या?
वहाँ रेंजर रेंजर ने?
तो हाँ बोले मैंने काट के ले गया। तो बोले आपने पैसा दिए क्या? नहीं बोले पैसा नहीं दिया, बोले दो चार दिन के बाद पैसा दूंगा, ऐसा उसने कबूल किया था। फिर भी आज तक तो कोई पैसा भी नहीं दिया है, ना कोई उसने परमिशन लिया था काटने का, और कोई उस हमारे इससे हमारे किसी से सम्मति नहीं लिया था।
अच्छा, फॉरेस्ट विभाग के जो आरएफओ है आ, उनके माध्यम से कुछ कार्रवाई हुई?
उन्होंने आके जब कंप्लेंट हमने दिया है तो वो आके हमारा चौकसी किया, बयाना लिया है उसने। बयाना लेने के बाद अभी वो क्या कार्रवाई कर रहे हैं वो कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैं अभी चार महीने से उनके पीछे ढूंढ रहा हूँ और उनको पूछ रहा हूँ क्या हुआ, क्या माल मेरा मिला क्या, क्या हुआ, वो कुछ बतलाने को तैयार नहीं है।
आपको क्या लगता है जो बीस हज़ार रुपये उन्होंने देने का वादा किया वो बीस हज़ार रुपये का माल था या ज़्यादा रुपये का माल था?
वो तो कम से कम आठ नौ लाख का मेरा माल है, बहुत सारा रुपये का माल है। आज उन्होंने मेरे को बर्बाद करके रख दिए है।
अच्छा,
मेरे छोटे बच्चे हैं, मैं गरीब इंसान हूँ, मैं दारिद्र्य रेशे में आता हूँ, मैं अनुसूचित जनजाति का हूँ और शेड्यूल कास्ट में आता हूँ। उन्होंने मेरे ऊपर बहुत बड़ा अत्याचार किया है। जब मेरे घर में बेन करके है कर्मचारी मेरा बयान लेने आया था। हाँ
आरएफओ मतलब ये आरओ जो है बे, बेग,
हाँ बेग, वो मेरे घर में आया था जब बयान लेने को ग्यारह तारीख को, ग्यारह तीन को उन्नीस, तो उस वक्त वो चार लोग मेरे घर में आए थे और उन्होंने मेरे को धमकी दी है कि तुम और मेरे को पेड़ दिखाओ, मैं और काट के ले जाता हूँ, मेरा तुम कुछ नहीं कर सकते हो। ऐसी धमकी दे के वो चले गए हैं। उनकी मैंने एक फ़ोटो कॉपी भी निकाल के रखा हो। वो बोले ये फोटो कॉपी निकाल के क्या करोगे? अरे मैं बोला जो करना है वो मैं करूँगा।
इसकी शिकायत आपने पुलिस को की थी?
हाँ, इसकी शिकायत पुलिस को की है। पुलिस वाले भी आए थे और उन्होंने चौकसी की है, उन्होंने बयाना लिया है, परंतु उन्होंने जो कार्रवाई करना चाहिए वो कार्रवाई कार्रवाई उसके ऊपर कुछ भी किए नहीं है।
अभी तो कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
नहीं है, अभी तक कुछ कार्रवाई नहीं हुई।
अच्छा, ये बेग ने जो आके बयान लिया तो क्या उन्होंने वैल्यूएशन निकाला था पेड़ की?
हाँ, वैल्यूशन निकाला था, मैंने माहिती का अधिकार लगाया था उस वक्त। वो माहिती का अधिकार में उन्होंने मेरे को वैल्यूशन करके दिया है, पर उन्होंने ऐसा भी दिया है कि काटने का कोई परमिशन नहीं है और उन्होंने खसरा भी नहीं किया है इस पेड़ का।
मतलब काटने के परमिशन नहीं है,
नहीं है।
ट्रांसपोर्ट की परमिशन नहीं है, फिर भी अभी तक उस ठेकेदार के ऊपर, संबंधित ठेकेदार के ऊपर फॉरेस्ट विभाग ने कोई कार्रवाई नहीं की है।
नहीं है, कोई अभी तक कार्रवाई नहीं की है। और वो हम पूछ रहे हैं पर हमको कोई बतलाया नहीं जा रहा है।
इसके बारे में आपने कहाँ कहाँ पर शिकायत की है?
इसके बारे में मैंने वन विभाग भंडारा में किया हो, वैसे नागपुर में वन बल प्रमुख जो वन विभाग है वहाँ पे भी शिकायत किया हो और आज तक अभी उनके ऊपर माहिती का अधिकार करके मैंने लगाया हो, वो अभी मेरे को उसकी माहिती जानकारी मिलने की है,
अच्छा, मतलब अब कार्रवाई भी नहीं हुई है और जानकारी भी नहीं मिली।
जानकारी भी नहीं मिली है।
अभी क्या मांग है आपकी?
अभी मेरे को न्याय मिलना चाहिए। मेरे को जो मेरा नुकसान हुआ है सात आठ लाख का, वो मुझे नुकसान भरपाई मिलना चाहिए और उन्हीं के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए और जो इसमें शामिल है कर्मचारी लोग, उन्हीं के ऊपर भी कार्रवाई होना चाहिए। ये एक संकल्प है, जैसा माफिया जैसा रहता है, वालू माफिया होता है, ड्रग्स माफिया होता है, वैसे ये सागवान माफिया का काम कर रहे हैं। हमारे गांव के वैसे सात आठ लोगों का माल विदाउट परमिशन से गया है, अब उसकी भी चौकसी करना चाहिए, पर ये चौकसी आज तक कर नहीं रहे हैं। इनमें साठ गांठ है ऐसा लगता है मेरे को।
अच्छा, मतलब आपके अभी आपकी जो माल चोरी हो गया उसका न्याय आपको मिलना चाहिए।
हाँ, मेरा जो माल चोरी हुआ है उसका मेरे को न्याय मिलना चाहिए और उन्हीं के ऊपर कार्रवाई होना चाहिए।
MNS NEWS LIVE की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।